हर घर हो रहा है पोषित। जी आपको बता दें कि आंगनवाड़ियों में अब सूखा राशन दिया जा रहा है, क्योंकि कोरोना से पहले मिड डे मील बनाकर दिया जाता था, लेकिन जब से कोरोना आया उसके बाद से सूखा राशन दिया जा रहा है। साथ ही साथ आपको बता दें कि स्वास्थ्य कर्मी और आंगनवाड़ी वर्कर्स लगातार आंगनवाड़ियों में आ रही थी और लगातार काम करते हुए भी दिखाई दे रही थी। आपको बता दें कि सूखे राशन में वही राशन दिया जा रहा है जो मिड डे मील बनाते वक्त राशन इस्तेमाल किया जाता था। और साथ ही साथ माता पिता ने भी उम्मीद जताई है कि आने वाले समय में भी इसी तरीके का सूखा राशन दिया जाए। तस्वीरें आप देख रहे हैं आंगनबाड़ी की, जहां पर अलग अलग तरीके का सूखा राशन है और ये सूखा राशन वही है जो मिड डे मील बनाते समय इस्तेमाल किया जाता था, जिसको लेकर माँ बाप ने भी खुशी जताई और साथ ही साथ आंगनवाड़ी वर्कर्स भी लगातार काम करते हुए दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि राजधानी दिल्ली में महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से छः की छः साल की उम्र तक के बच्चों के लिए आंगनवाड़ी चलाई जा रही है। इन आंगनवाड़ियों में जन्म से लेकर छः साल तक की उम्र तक के बच्चों का मानसिक, शारीरिक और बौद्धिक विकास को लेकर काम किया जा रहा है। साथ ही साथ इसमें गर्भवती महिलाएं, स्तनपान कराने वाली महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए भी आंगनवाड़ियाँ लगातार काम करती हुई दिखाई दे रही है। साथ ही आपको बता दें कि जब कोई यहाँ पर आता है राशन लेने के लिए तो उसकी एंट्री कराई जाती है और अगर कोई नया इंसान इसमें जुड़ना चाहता है तो उसकी भी पहले एंट्री कराई जाती है और उसके बाद ही उसको राशन दिया जाता है। तस्वीरें आप देख रहे हैं आंगनवाड़ी की, जहाँ पर एंट्री कराई जा रही है और साथ ही साथ राशन भी दिया जा रहा है। इसमें वही राशन इस्तेमाल किया जा रहा है जो मिड डे मील बनाते वक्त इस्तेमाल किया जा रहा था। और यहाँ पे वर्कर्स का भी कहना है कि यहाँ पर माँ बाप को इसलिए बुलाया जाता है ताकि बच्चों की आदत ना छूटे आंगनवाड़ी आने के लिए और घर घर जाकर भी उन तक ये राशन पहुँचाया जाता है।
अच्छा, जो इससे पहले बना हुआ खाना मिलता था वो अच्छा लग रहा है आपको या ये अच्छा लग रहा है?
नहीं, ये अच्छा लग रहा है, वो तो बच्चा खा पी रहा, यही ठीक है।
अच्छा, ये खाना आपको कब से मिल रहा है?
मार्च से।
अच्छा, तो आपको टाइम पे मिल जाता? महीने में दो बार जैसे मिलता बता रहे हैं, तो आपको मिल जाता है टाइम से?
हाँ।
आपका नाम क्या है?
महेंद्री।
आप किसका खाना लेने आए हो?
मैं वंश का।
अच्छा, आपको जो पहले बना हुआ खाना मिलता था वो पसंद आ रहा था या जो आपको आजकल सूखा मिल रहा है बच्चे का ये पसंद आ रहा है?
ये ज़्यादा आ रहा है।
अच्छा, इसके अलावा
वो क्यों वो क्यों नहीं आ रहा है? वो पहले
वो ऐसा।
अच्छा, आप ये खाना दे रहे हैं, ये कब से दिया जा रहा है?
ये हमें मार्च के महीने से दिया जा रहा है ये खाना, इनको मार्च के महीने से हम सूखा खाना दे रहे हैं।
अच्छा, ये खाना घर घर जाने के देने के ऑर्डर है तो आप घर घर जाके दे रहे हैं?
घर घर भी जाके दे देते हैं और कुछ लोग यहाँ पे हमारे आंगनबाड़ी में सुविधा बनी रहे कि ये बाद में जब बच्चे आने लगेंगे फिर ये आएंगे नहीं, इसलिए कुछ लोग को हम यहाँ बुला भी लेते हैं कि आए अपना आंगनबाड़ी भी देखें कि आंगनबाड़ी खुल रही है, नहीं तो हम घर दे के आएंगे तो इनको क्या पता कि आंगनबाड़ी खोल के दे रहे हैं या ऐसे ले जा ले जा के रोज़ बांट दे रहे हैं।
ठीक है, इसमें जैसे अब ये सूखा खाना आप दे रहे हैं तो इनको ज़्यादा पसंद आ रहा है या वो गीला खाना ज़्यादा पसंद आता था?
ये सूखा खाना इनको ज़्यादा पसंद आ रहा है क्योंकि वो बच्चे खाते थे और लगाते थे, कोई ले जाने की राजी नहीं थी। और ये खाना है कि लेके जाते हैं वो, और जैसे मीठा बनाना हो मीठा बना ले, नमकीन बनाना हो नमकीन बना ले। आपको क्या पसंद है, सूखा पसंद है या गीला पसंद था?
सूखा।
सूखा में जैसी मर्जी वैसी बना लेती हैं।
हाँ जी।
और
अच्छा, अब जब से लॉकडाउन लगा आपकी आंगनवाड़ी बंद है, बच्चे नहीं आ रहे हैं, तो बच्चों के लिए आप लोगों को कुछ बताया गया कि क्या करना है क्या नहीं करना?
हाँ, बच्चों का बच्चों को अब तक तो जो है हम जा जा के घर पे लिखने बताते थे कि क्या काम करना है, बच्चे ठीक से रह रहे हैं, खाने पीने का काम, हाथ धोना कैसे करते हैं। अब हम इस मंडे से हमें ये आदेश मिला है कि उनका सबका मोबाइल मोबाइल पे अपना होमवर्क दिया जाए, वो करके वो देंगी वापसी में।
तो पेरेंट्स उनको घर में किस चीज़ से काम सिखाएंगे, कैसे बताएंगे कैसे पढ़ना है?
अपने अपने घर के बर्तनों से, अपने घर की जैसे चकला बेलन हुआ, गिलास हुआ, छोटे बड़े का ज्ञान, इस तरीके से हमें बताने का बताया गया है।